Namaskar Dosto, स्वागत है आप सबका taknikiworld के एक और मज़ेदार वीडियो में। तो आज हम यहाँ पे करने वाले हैं इस स्मार्टफोन का एक camera review, zoom test and एक कंप्लीट ओवरव्यू मैं आपको देने वाला हूँ। लावा की तरफ से आने वाला ब्लेज कर्व स्मार्टफोन है एंड यहाँ पे आपको कर्व डिस्प्ले वगैरह देखने को मिलती है एंड जो कैमरा स्पेक्स है वो भी ऑन पेपर काफ़ी बढ़िया है। 64 मेगापिक्सल का सोनी का प्राइमरी सेंसर है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है एंड फ्रंट में है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। तो जो ऑन पेपर कैमरा स्पेसिफिकेशन है वो तो काफ़ी बढ़िया है, बट एक्चुअल में इसका परफॉर्मेंस किस तरह का है उसका हमें यहाँ पे पता लगेगा। एंड उसके अलावा इसके कैमरा को मैं जूम भी करूँगा, जो हम हमेशा करते हैं वो भी करेंगे एंड देखेंगे कि जूम इन करने के बाद यहाँ पे फोटोज़ की क्वालिटी वगैरह किस तरह की देखने को मिलती है। एंड लास्ट में हम बात कर लेंगे इसके कंप्लीट ओवरव्यू के बारे में, जिस प्राइस पे ये आ रहा है उस प्राइस पे ये क्या क्या फीचर लेके आ रहा है, तो क्या आपको उस प्राइस पे ये कंसीडर करना चाहिए कि नहीं, सारी चीज़ें हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो चलिए without wasting any more time let's get started. तो सबसे पहले इसके कैमरास के बारे में बात कर ले। अब इसके कैमरा परफॉर्मेंस के बारे में बात करी जाए तो ये नॉर्मल फोटो है जैसे आप देख सकते हैं एंड डे लाइट कंडीशन में मैंने निकाली हुई है एंड यहाँ पे HDR mode वगैरह मैंने ऑन किया था, तो आप देख सकते हैं सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से बैलेंस कर ली है इसने एंड स्किन टोन वगैरह भी यहाँ पे ठीक देखने को मिला है। हालांकि जो कलर साइंस है वो थोड़ा सा कूलर टोन पे गया है, तो वो थोड़ा सा बेहतर बनाया जा सकता था। अभी एक और फोटो है एंड यहाँ पे भी आप देख सकते हैं स्किन टोन वगैरह इसने सही से मैनेज कर लिया है एंड कलर्स वगैरह भी यहाँ पे डे लाइट कंडीशन में ठीक देखने को मिल रहे हैं। अभी ये फोटो में आप जैसे देख सकते हैं मैंने पोर्ट्रेट मोड को ऑन किया है एंड जो बैकग्राउंड में जो स्काई वाला पार्ट है वो पूरा ही वॉश आउट हो गया है, यानी कि जो HDR performance है वो पोर्ट्रेट मोड में इतना बढ़िया देखने को नहीं मिला है। एंड जब तक आप हार्श लाइटिंग कंडीशन नहीं देंगे तब तक आपको ठीक परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, बट जैसे ही थोड़ी सी भी डिफिकल्ट कंडीशन आती है तो फिर वहाँ पे इसका जो पोर्ट्रेट मोड है उसका परफॉर्मेंस मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा है। अब उसके अलावा कुछ और फोटोज़ जैसे आप देख सकते हैं ये मैंने नॉर्मल कंडीशन में निकाले हैं डे लाइट कंडीशन में, तो वहाँ पे कलर्स वगैरह ठीक देखने को मिलते हैं। बट एक चीज़ यहाँ पे मैंने नोटिस करी है कि ऑल ओवर आपको जो कूलर टोन है वो देखने को मिलेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पे जो कलर साइंस है उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। एंड आप अल्ट्रा वाइड से जब आप प्राइमरी में स्विच करते हैं तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है कलर्स का एंड बजट वाले फ़ोन में जनरली ये चीज़ होती ही है एंड वो चीज़ यहाँ पे भी होती हुई दिख रही है। अब फ्रंट कैमरा के परफॉर्मेंस के बारे में बात करी जाए तो वहाँ पे भी सेम सिचुएशन है। जो नॉर्मल मोड है वहाँ पे तो काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है, HDR वगैरह अच्छे से वर्क कर लेता है, कलर्स वगैरह भी ठीक है। बट जैसे ही आप पोर्ट्रेट मोड को ऑन करते हैं तो बैकग्राउंड में जो लाइट आती है उसको इतना अच्छे से मैनेज नहीं कर पाता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो ह्यूमन फोटोग्राफी है उसके मामले में मुझे इसका परफॉर्मेंस एकदम ही एवरेज लगा है एंड काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट की डेफिनेटली यहाँ पे मुझे ज़रूरत लगी है। एंड ये बाकी के सैंपल भी आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, काफ़ी सारे सैंपल्स मैंने निकाले हैं एंड ओवरऑल सारी चीज़ों को कंबाइन करा जाए तो जो कैमरे का परफॉर्मेंस है वो मुझे एवरेज लगा है। अब अगर वीडियोग्राफी के बारे में बात करी जाए तो वहाँ पे भी जो कलर साइंस है वो मुझे इतना बढ़िया नहीं लगा है एंड ऑप्शन तो यहाँ पे सही है, मैक्सिमम 4K 30 FPS तक शूट कर सकते हैं। 1080 60 का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फ्रंट कैमरा की बात करी जाए तो वहाँ पे 1080 पिक्सल मैक्सिमम 30 FPS तक शूट कर सकते हैं। तो वीडियो में जो ये प्राइस में ऑप्शन होने चाहिए वो सारे ऑप्शन तो है, बट जो वीडियोस की क्वालिटी है ना वो अगेन मुझे इतनी बढ़िया नहीं लगी है। तो डेफिनेटली यहाँ पे ऑन पेपर कैमरा काफ़ी बढ़िया दिया गया है, बट जो ऑप्टिमाइजेशन है उसकी काफ़ी ज़्यादा कमी है एंड ऑप्टिमाइजेशन को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बेहतर बनाने की ज़रूरत है। चलिए अभी इसका हम एक जूम टेस्ट देख लेते हैं एंड उसके बाद हम लास्ट में बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं।
तो ये अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है, 8 मेगापिक्सल का सेंसर है। यहाँ पे एक फ़ोटो लेते हैं, प्राइमरी पे स्विच कर लेते हैं। 64 मेगापिक्सल का सेंसर है, सोनी सेंसर है, कौन सा है वो अभी पता नहीं है। एक फ़ोटो लेते हैं, यहाँ पे भी 2x zoom करते हैं। अभी यहाँ से जो भी होगा आगे डिजिटल जूम होगा, देखते हैं डिजिटल जूम में किस तरह की क्वालिटी वगैरह देखने को मिलती है। कुछ फोटोज लेते हैं, 5x कर लेते हैं 2x के बाद 5x zoom किया है। ये बहुत पास है इसलिए नॉइज नहीं दिख रहा है। कुछ फोटोज ले लेते हैं एंड यहाँ पे एक वाटर टैंक है एंड इस बिल्डिंग का भी फोटो लेते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 10x zoom करते हैं। तो ये डिजिटली जूम हो रहा है, 10x zoom हुआ है। क्वालिटी अभी यहाँ पे मुझे ठीक नहीं लग रही है। कुछ फोटोज लेते हैं, यहाँ पे ये नज़दीक है तो ठीक दिख रहा है, बट बाकी जो चीज़ें दूर है वो इतनी क्लियर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, मैक्सिमम यहाँ पे 20x zoom है। कुछ फोटोज लेते हैं। बहुत ही बेकार क्वालिटी लग रही है मुझे ऑन स्क्रीन। वाटर टैंक पे रख के मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ। So this is 1x and this is 20x। ठीक है, चलिए फोटो का जूम टेस्ट करने के बाद वीडियो में जाते हैं एंड देख लेते हैं यहाँ पे कितना जूम होता है। 1080 60 पे शूट करेंगे।
तो ये 1x mode है, 2x digital zoom किया है वीडियो में एंड OIS नहीं है तो आप देख सकते हैं फुटेज यहाँ पे शेकी लग रही है। 5x zoom करते हैं डायरेक्ट, ये 5x zoom है एंड काइंड ऑफ यूजेबल है अगर नज़दीक की चीज़ें आप देखना चाहते हैं। बाकी दूर की बिल्डिंग्स वगैरह इतने क्लियर नहीं दिख रहे। मैक्सिमम जूम कर लेते हैं जो कि है 10x, and 10x में तो फिर कुछ भी इतना साफ नहीं दिखेगा आपको, पता चलेगा बिल्डिंग के वगैरह है। नज़दीक की चीज़ें होंगी तो टेक्स्ट वगैरह दिख जाएंगे, ठीक है।
ठीक है, तो इसका कैमरा रिव्यू हो गया, इसका एक छोटा सा जूम टेस्ट मैंने आपको क्विकली दिखा दिया। अभी बात कर लेते हैं दूसरे स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे ये वीडियो मैं फ़ोन लॉन्च होने से पहले बना रहा हूँ, तो एग्जैक्ट प्राइस तो मुझे पता नहीं है, बट 16,000 to 17,000 के आसपास आएगी। तो क्या उस प्राइस पे आपको ये कंसीडर करना चाहिए? तो स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करी जाए तो ऑन पेपर यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है। आपको एक 120 हर्ट्ज की कर्व्ड एमोलेड देखने को मिल जाती है एंड उसी में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिलता है। एंड अगर डिस्प्ले क्वालिटी के बारे में बात करी जाए तो जो वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है एंड जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो भी मुझे अच्छी लगी है। डायरेक्ट सनलाइट में भी ये इजीली विजिबल हो जाता है, तो डिस्प्ले यहाँ पे काफ़ी बढ़िया है। अब अगर फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हेवीली इंस्पायर्ड है आईफोन से, जो स्पेशली बैक डिज़ाइन है वो, बट ठीक है, देखने में ये अच्छा लगता है। एंड इसका जो इन हैंड फील है वो भी काफ़ी बढ़िया है, एक हाथ से आप कंफर्टेबल इसे पकड़ सकते हैं एंड कर्व होने की वजह से डिवाइस काफ़ी स्लिम एंड लाइट वेट भी लगता है। तो in hand feel and design यहाँ पे इसका काफ़ी अच्छा है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 देखने को मिलता है, जो कि आप अग्नि 2 में देख चुके हैं। एंड दूसरे भी बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन है जो कि अराउंड 20,000 आते हैं एंड उनमें ये आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली इस प्राइस पे ये परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा आपको निकाल के देता है। एंड AnTuTu score वगैरह आप देखते हैं तो इसका स्कोर 5 लाख के ऊपर ही देखने को मिलता है। उसके अलावा सॉफ्टवेयर एंड UI के बारे में बात करी जाए तो यहाँ पे आउट ऑफ the box आपको एंड्रॉइड 13 मिलता है एंड एकदम ही ब्लोटवेयर फ्री है, कोई भी यहाँ पे बेकार का एप्लीकेशन आपको देखने को नहीं मिलता है। तो ये चीज़ इसकी मुझे सबसे बढ़िया लगती है। बट अगर ये एंड्रॉइड 14 के साथ लॉन्च होता था तो और भी बेहतर होता था। बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में बात करी जाए तो 5000 mAh की बैटरी है, 33 वोल्ट का चार्जिंग है। तो यहाँ पे बैटरी कैपेसिटी भी काफ़ी बढ़िया है एंड चार्जिंग स्पीड यहाँ पे 33 वोल्ट है। तो इस प्राइस रेंज में आपको जनरली वही देखने को मिलती है। तो 1 से 1.25 घंटे के आसपास ये लेता है फुल चार्ज होने के लिए, जो कि इस प्राइस रेंज में मुझे ठीक लगा है एंड वहाँ पे मुझे कोई भी ऐसा इश्यू नोटिस नहीं हुआ है। उसके अलावा यहाँ पे आपको 5G के जो इंडियन बैंड है वो सारे ही बैंड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो 5G connectivity के मामले में कोई भी इश्यू नहीं है। मैंने वाईफाई पे यूज़ किया था तो वहाँ पे भी कनेक्टिविटी काफ़ी बढ़िया थी। एंड यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर भी देखने को मिलते हैं, बट जो स्पीकर का आउटपुट है वो मुझे कोई इतना इम्प्रेसिव नहीं लगा है।
एंड थोड़ा सा आवाज़ यहाँ पे और ज़्यादा होना चाहिए था, जो डेप्थ होनी चाहिए साउंड में वो यहाँ पे कहीं पे मिसिंग लग रही है। तो लास्ट में अभी सवाल ये आ जाता है कि क्या आपको इस फ़ोन को कंसिडर करना चाहिए। तो सबसे बड़ा सवाल आ जाता है इसकी प्राइस पे। अगर इसका प्राइस अराउंड 15,000 आता है तो डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। बट ये चीज़ माइंड में ज़रूर रखिएगा कि इसका जो कैमरा है उसका परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी ज़्यादा एवरेज लगा है 15,000 की प्राइस पे भी। तो अगर कैमरा परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट हो जाता है तो उसके बाद डेफिनेटली मैं यह स्मार्टफोन काफ़ी सारे लोगों को रिकमेंड कर सकता हूँ। बट अभी जो लोग कैमरास वगैरह इतने यूज़ नहीं करते हैं वो लोग डेफिनेटली इसकी तरफ जा सकते हैं। बट जो लोग कैमरा ज़्यादा यूज़ करते हैं उसको मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा, because मुझे कैमरे का परफॉर्मेंस को इतना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं लगा है। तो बस अभी के लिए तो इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में।